नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों weekly current affair series में आज हम चर्चा करेंगे इस वीक यानी 31 जनवरी 2022 से लेकर 6 फरवरी 2022 तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स क्वेश्चनों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और आज का क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो, निम्न में से को सुआ कात कोत पुस्तक किस भाषा में है ये आपको बताना है। पुस्तक का नाम क्या है? को सुआ कात कोत। तो ये है दोस्तों कुमाऊनी बोली में। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर, कुमाऊनी में है आपकी ये पुस्तक है को सुआ कात कोत, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सही आंसर। अब जानते हैं इस पुस्तक के बारे में डिटेल्स कि इस पुस्तक में क्या है और किसके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों उत्तराखंड के एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो को सुआ कातकोत कुमाऊनी बोली की पहली पुस्तक है। यह पुस्तक मौलिक कथा साहित्य का एक कालजयी ग्रंथ है। इस संग्रह में 1938 से 2018 के अंतराल में छपी 100 कुमाऊनी कहानियों को स्थान दिया गया है। तो दोस्तों आप भली भांति यहाँ पे समझ गए होंगे कि जो ये को सुआ कातकोत नामक कुमाऊनी पुस्तक है, इसमें कुमाऊनी कहानियों को 100 से ज़्यादा कुमाऊनी कहानियों को संग्रहित किया गया है। अभी किसके द्वारा लिखी गई है? तो साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित साहित्यकार स्वर्गीय मथुरा दत्त मठपाल द्वारा संपादित इस ग्रंथ में कुमाऊनी कथा साहित्य के 80 साल के सफर को दर्शाया गया है। तो दोस्तों यहाँ तक आप समझ गए होंगे। इस संग्रह में 1938 में कुमाऊनी में छपी नाटककार व साहित्यकार गोविंद वल्लभ पंत की पहली कहानी एक रूपेंग चित्र पहली कहानी के रूप में शामिल की गई है। तो कुल मिला के जो ये कोसुआ काथकोथ नामक पुस्तक है ये किस में है? तो ये है आपकी कुमाऊनी में, और स्वर्गीय मथुरा दत्त मठपाल द्वारा इस, द्वारा इसको संपादित किया गया है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से किसे 2022 का बसंत श्री सम्मान प्रदान किया जाएगा? तो वर्ष 2022 का जो बसंत श्री सम्मान प्रदान किया जाएगा दोस्तों वो किया जाएगा इंदुभूषण कोचगांव को। ए ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का यहाँ पे सही आंसर। दून के सामाजिक कार्यकर्ता व साहित्यकार इंदुभूषण कोचगांव को वर्ष 2022 का बसंत श्री सम्मान प्रदान किया जाएगा। दोस्तों ये जो बसंत श्री सम्मान है ये अभी तक उत्तराखंड के 28 से अधिक व्यक्तियों को इस सम्मान से सम्मानित किया जा, किया जा चुका है। और वर्ष 2022 में प्रमुख कार्यकर्ता, सामाजिक कार्यकर्ता और साहित्यकार इंदुभूषण जी को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। इनको यह सम्मान बसंत पंचमी के मौके पर कोरोना काल को देखते हुए प्रगतिशील क्लब पुस्तकालय मानसिंह वाला में दिया जाएगा। और साहित्य, कला, संस्कृत शिक्षा व सामाजिक क्षेत्र में सक्रिय योगदान देने वाले सम्मानित विभूति को प्रतिवर्ष बसंत पंचमी का यह सम्मान प्रदान किया जाता है। तो एक तो आप यहाँ पे भली बात समझ गए होंगे कि जो ये बसंत श्री सम्मान प्रदान किया जाता है, क्यों किया जाता है? सामाजिक क्षेत्र में विशेष कार्य और साथ साथ साहित्य के क्षेत्र में विशेष कार्य हेतु सक्रिय योगदान देने के लिए यह सम्मान प्रदान किया जाता है। और वर्ष 2022 का जो ये बसंत श्री सम्मान है ये साहित्यकार इंदुभूषण जी को दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पांचवी इंडो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो जो हाल ही में हुई है पांचवी इंडो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप, इसमें स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों संगीता किरोला ने। सी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर। यहाँ पे आप देख सकते हो उत्तराखंड कुमाऊं के अल्मोड़ा जिले की एथलीट संगीता किरोला ने पांचवी इंडो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में 1500 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक हासिल किया है। ये प्रतियोगिता कब आयोजित की गई थी? तो 28 से लेकर 31 जनवरी 2022 तक नेपाल में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें एथलीट संगीता किरोल ने 1500 मीटर में दौड़ लगाकर स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर चार, चार है यहाँ पे 2022 की न्यूयॉर्क फेस्टिवल की ग्रैंड ज्यूरी बनाई गई है। तो वर्ष 2022 की जो न्यूयॉर्क फेस्टिवल की ग्रैंड ज्यूरी बनाई गई है वो है doctor Sana Jafri. D option हो जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर। डॉक्टर सना जाफरी जो कि नैनीताल निवासी हैं, डॉक्टर सना जाफरी, इनको वर्ष 2022 की न्यूयॉर्क फेस्टिवल की ग्रैंड ज्यूरी बनाया गया है। न्यूयॉर्क फेस्टिवल को दुनिया के फिल्म, मीडिया, एडवर्टाइजिंग, रेडियो जगत के सबसे बड़े अवार्ड सेरेमनी माना जाता है। तो न्यूयॉर्क फेस्टिवल वर्ष 2022 में डॉक्टर सना जाफरी जो कि नैनीताल निवासी हैं, इनको ग्रैंड ज्यूरी बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। विश्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the Jet zero emission को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो देखो ये है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से चलने वाली पहली फ्लाइंग बोट और द जेट जीरो एमिशन इसका नाम है। तो इसको लॉन्च किया जाएगा दोस्तों दुबई में, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर। दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट को दुबई यानी संयुक्त अरब अमीरात में निर्मित और लॉन्च किया जाएगा। द जेट में अत्याधुनिक विशेषताएं और प्रौद्योगिकी हैं जो उसे 40 समुद्री मील की परिभ्रमण गति से पानी के ऊपर शांति से उड़ने में सक्षम बनाती है और इसमें 8 से 12 यात्रियों को ले जाने की क्षमता भी है। तो इसको कहाँ बनाया जाएगा और कहाँ लॉन्च किया जाएगा? तो दुबई में इसको बनाया जाएगा और लॉन्च किया जाएगा और ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन से चलने वाली पहली फ्लाइंग बोट होगी दुनिया की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे, वर्ष 2022 को विश्व आर्द्रभूमि दिवस पर, आर्द्रभूमि यानी वेटलैंड यानी जो नमी भूमि होती है दोस्तों, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसको कर दीजिए।
तो वर्ष 2022 को विश्व आर्द्र भूमि दिवस पर भारत में निम्न में से किस वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है? रामसर साइट्स यानी जो आर्द्र भूमि होती है उसको इस साइट में दोस्तों शामिल किया जाता है। और ये आर्द्र भूमि होती क्या है दोस्तों? यहाँ पे एक तो जैव विविधता पाई जाती है अत्यधिक, अनेक प्रकार के जीव जंतु यहाँ पे पाए जाते हैं और इसलिए इसका संरक्षण करना अति आवश्यक है, क्योंकि दुनिया में देखा जा रहा है कि आर्द्र भूमियों लगातार जो संख्या है आर्द्र भूमियों की वो घटती जा रही है। तो इसलिए इस आर्द्र भूमि यानी जो वेटलैंड होता है इसको सुरक्षित और संरक्षित रखना दोस्तों अति आवश्यक हो गया है। तो हाल ही में वर्ष 2022 में दो वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है दोस्तों, खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य और बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ए और बी यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य और बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य को वर्ष 2022 में दोस्तों रामसर साइट्स में शामिल किया गया है। तो इसका हो जाएगा डी ऑप्शन सही आंसर। अब देखो जो ये आपका खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य है ये कहाँ है आपका गुजरात में है, जबकि बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ है आपका उत्तर प्रदेश में है। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट आप इनको कर दीजिए क्योंकि किसी न किसी एग्जाम में जरूर ये पूछे जा सकते हैं। तो गुजरात के जामनगर जिले के खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य और उत्तर प्रदेश के बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य को विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2022, ठीक है, ये 2022 यहाँ पे 2022 के अवसर पर रामसर स्थल घोषित किया गया है। ये दोस्तों इसको 2022 कीजिए यहाँ पे। आर्द्रभूमि दिवस हर साल 2 फरवरी को दुनिया भर में मनाया जाता है। तो 2 फरवरी को जो हाल ही में आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया है उसमें इन दो वन्यजीव अभ्यारण्यों को दोस्तों रामसर साइट में रामसर स्थल घोषित किया गया है। और अब जाके अगर हम बात करें कि भारत में कुल कितने रामसर साइट हैं यानी रामसर स्थल हैं, तो वो हैं 49, उनचास रामसर साइट हो गई हैं भारत में, दो इनको मिला के, ठीक है, वर्तमान में। ये भी आपको नोट करना है। आगे बढ़ते हैं, देखो ये क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 7 है, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड डे 2022 ये कब मनाया गया दोस्तों? 2 फरवरी को। प्रतिवर्ष 2 फरवरी को ही विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है। हर साल 2 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है। यह दिन 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर में आर्द्रभूमि पर कंजर्वेशन को अपनाने की तारीख को चिन्हित करता है। और पहली बार आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया दोस्तों? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में। और अगर हम वर्ष 2022 की बात करें, 2022 में वर्ल्ड वेटलैंड डे यानी विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम क्या है? तो वो है लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्रभूमि कार्रवाई यानी wetland action for people and nature. ये वर्ष 2022 की थीम है विश्व आर्द्रभूमि दिवस की।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। दोस्तों आपको हमारी सीरीज कैसी लग रही है जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और दोस्तों जो आगे विशेषकर जो पीसीएस की पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों में से, उनके लिए काफ़ी ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि Current Affairs के क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में बनते ही बनते हैं। और हमारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी जो इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों, उनको बता दें कि जो यूकेपीएससी के एग्ज़ाम होते हैं, जैसे पीसीएस हो गया, जो भी अन्य एग्ज़ाम होते हैं, उनमें अक्सर पिछले एक या दो सालों का Current Affairs ज़रूर बनता है। तो इसलिए आपको इस सीरीज़ को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बना है? यानी स्टील यानी इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बना है दोस्तों? तो वो बना है चाइना। ए ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। और दूसरा विश्व का दूसरा सबसे बड़ा स्टील यानी इस्पात उत्पादक देश कौन है दोस्तों? तो वो है अपना भारत। तो अभी क्या है, अगर सबसे बड़ा उत्पादक देश नंबर वन पर है चीन और दूसरा है भारत, इसका हो जाएगा ए ऑप्शन सही आंसर। विश्व में इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार चीन विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश बना है। चीन ने 2021 में एक हज़ार बत्तीस दशमलव आठ एम टी स्टील का उत्पादन किया है। विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार भारत विश्व में इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश बन गया है। ये आपको नोट करना जरूर है। और रिपोर्ट का जारीकर्ता कौन है? तो वो है विश्व इस्पात संगठन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील चैलेंजर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? तो जो शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील चैलेंजर्स 2022 है, इसका खिताब जीता है अर्जुन एरिगैसी ने। सी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर दस है, बजट 2022-23 में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने क्रिप्टो करेंसी पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा की है? दोस्तों सबसे पहली बात, ये क्रिप्टो करेंसी क्या होती है? तो दोस्तों क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल मनी है, ये दिखाई नहीं देती है, ये डिजिटल मनी है। और इस पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा की गई है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा? तो थर्टी परसेंट, तीस परसेंट का टैक्स लगेगा दोस्तों क्रिप्टो करेंसी पर। बी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आम बजट 2022-23 में डिजिटल करेंसी, कैसी करेंसी है ये? डिजिटल करेंसी है, क्रिप्टो करेंसी पर तीस फीसदी टैक्स लगाए जाने का ऐलान किया है और ये एक डिजिटल करेंसी है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। बैडमिंटन टूर्नामेंट ओडिशा ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों वर्ष 2022 का जो Odisha open badminton tournament Odisha open 2022 है, इसमें पुरुष एकल का खिताब जीता है किरण जॉर्ज ने। ए ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर। 21 वर्षीय किरण जॉर्ज ने प्रियांशु रजावत को हराकर ओडिशा ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है। महिला वर्ग की बात करें तो हरियाणा की उन्नति हुड्डा ने ओडिशा ओपन 2022 का खिताब जीता है। और आयोजन स्थल कहाँ है? तो जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम कटक ओडिशा में इसका आयोजन किया गया है ओडिशा ओपन 2022 का बैडमिंटन टूर्नामेंट। तो पुरुष एकल में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? किरण जॉर्ज ने। जबकि महिला एकल का खिताब किसने जीता है? उन्नति हुड्डा ने। दोनों आपको यहाँ पे नोट करने हैं। क्वेश्चन नंबर 22 की ओर बढ़ते हैं। नागरिकों को बेहतर सेवाएं प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने एपी सेवा 2.0 पोर्टल 2.0 लॉन्च किया है? तो ये पोर्टल दोस्तों लॉन्च किया यहाँ पे आंध्र प्रदेश सरकार ने, एपी सेवा पोर्टल 2.0। डी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर। अब देखो क्या है ये एपी सेवा पोर्टल। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने नागरिकों को बेहतर सेवाएं प्रदान करने के लिए एपी सेवा पोर्टल 2.0 लॉन्च किया है। यह पोर्टल पारदर्शी तरीके से नागरिकों को डिजिटल सेवाएं प्रदान करेगा और जनता को बिना किसी परेशानी के उनके आवेदन को ट्रैक करने में मदद करेगा। इस पोर्टल की सहायता से आवेदनों की अपडेट एसएमएस के माध्यम से प्रदान की जाएंगी। तो कुल मिलाकर नागरिकों को बेहतर सेवाएं प्रदान करने के लिए इस एपी सेवा पोर्टल को लॉन्च किया गया है, डिजिटल सेवाएं प्रदान करने के लिए नागरिकों को। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क किस राज्य में बनाया जाएगा? किस स्थान, ठीक है, किस स्थान में बनाया जाएगा? तो दोस्तों जबलपुर में बनाया जाएगा। जबलपुर के, ये अगर हम राज्य की बात करें मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनाया जाएगा भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर। भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क दोस्तों मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा में बनेगा। खनन मंत्रालय के तहत भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा इस पार्क के लिए मंजूरी भी दे दी गई है। ये पार्क पाँच एकड़ जमीन पर पैंतीस करोड़ रुपए के निवेश से इस पार्क का निर्माण किया जाएगा। जियो पार्क एक एकीकृत क्षेत्र है जो सतत तरीके से भूवैज्ञानिक विरासत के संरक्षण को संरक्षण और उपयोग को आगे बढ़ाता है। तो कुल मिला के भारत का जो पहला भूवैज्ञानिक पार्क है दोस्तों ये कहाँ बनाया जाएगा? मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा में। ये इंपॉर्टेंट है, आपको नोट करना है।
और इसके नोट्स दोस्तों दोस्तों आपको हमारी एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। जिसके पास हमारी एप्लीकेशन नहीं है वो प्ले स्टोर में सर्च कर सकते हैं उत्तराखंड जीके, सबसे ऊपर आ जाएगा उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एसजी ग्रुप का ऐप, और उसको आपको इंस्टॉल करना है और उसमें सारे हमारे अब तक के सभी जो ये Current Affairs है, weekly current affairs आती है पिछले 2021 से लेकर अब तक के सभी Current Affairs नोट्स डिटेल्स में प्रोवाइड किए जाते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर 14 की ओर बढ़ते हैं। टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 ये टेनिस टूर्नामेंट होता है और इसका जो खिताब जीता है वो जीता है राफेल नडाल ने। सी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर। पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। स्पेन के राफेल नडाल ने डेनियल मेदवेदेव को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। राफेल नडाल स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं। और अगर हम महिला वर्ग की बात करें दोस्तों तो एशले बार्टी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 का खिताब जीता है महिला वर्ग में। तो महिला वर्ग में महिला एकल का खिताब जीता है एशले बार्टी ने, जबकि पुरुष वर्ग में पुरुष एकल का खिताब जीता है राफेल नडाल ने। और जीता कहाँ है? बैडमिंटन टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 में। अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टाइटल 2022 के अन्य विजेताओं की, तो देखो यहाँ पे पुरुष एकल का खिताब जीता है राफेल नडाल ने, महिला एकल का खिताब जीता है एशले बार्टी ने, पुरुष युगल का खिताब जीता है थानासी कोकिनाकिस और निक किर्जियोस ने, जबकि महिला युगल का खिताब जीता है बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा ने, और मिश्रित युगल का खिताब जीता है क्रिस्टिना मलादेनोविक और इवान डोडिग ने। तो ये सारे आपको नोट करने हैं, विशेषकर ये दो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, अक्सर इनसे क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 की ओर बढ़ते हैं। बैडमिंटन टूर्नामेंट ओडिशा ओपन 2022 का खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय कौन बनी है? तो हाल ही में जो बैडमिंटन टूर्नामेंट ओडिशा ओपन 2022 हुआ, इसमें खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय बनी है दोस्तों उन्नति हुड्डा। डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। उन्नति हुड्डा ने यहाँ पे आ, महिला वर्ग का खिताब जीता है और उन्नति हुड्डा ये खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय बन गई हैं। हरियाणा की है उन्नति हुड्डा 24 वर्षीय। तो हरियाणा हरियाणा की 24 वर्षीय उन्नति हुड्डा 2022 ओडिशा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी बन गई हैं।
उन्नति ने स्मित तोसनीवाल को 21-18, 21-11 से हराकर यह खिताब जीता है। क्वेश्चन नंबर 16 है यहाँ पे, भारतीय तटरक्षक बल का स्थापना दिवस मनाया जाता है। दोस्तों जो भारतीय तटरक्षक बल है यानी इंडियन कोस्ट गार्ड आईसीजी का स्थापना दिवस मनाया जाता है एक फरवरी को, यानी सी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर। भारतीय तटरक्षक बल ने 1 फरवरी 2022 को अपना छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। अगर हम बात करें भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना की, ये कब हुई थी? 18 अगस्त 1978 को। मुख्यालय है नई दिल्ली और वर्तमान में जो महानिदेशक हैं वो हैं वीरेंद्र सिंह पठानिया, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक। क्वेश्चन नंबर 17 है, भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं दोस्तों? वर्तमान में हाल ही में यहाँ पे नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बने हैं दोस्तों डॉक्टर अनंत नागेश्वरन। इससे पहले जो भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार थे दोस्तों वो थे कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, लेकिन अब इनकी जगह पे भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? Doctor Anant Nageswaran. B option हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का सही आंसर। भारत सरकार ने डॉक्टर अनंत नागेश्वरन को नया मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है और यह कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम का स्थान लेंगे। यानी इससे पहले कौन थे? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, और वर्तमान में अब कौन बन गए हैं नए मुख्य आर्थिक सलाहकार? वो बन गए हैं डॉक्टर अनंत नागेश्वरन। बढ़ते आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 18, किस राज्य की सरकार ने कन्याओं तथा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है? तो दोस्तों पंख अभियान की शुरुआत की है मध्य प्रदेश सरकार ने, यानी क्वेश्चन नंबर 18 का हो जाएगा ए ऑप्शन सही आंसर। उद्देश्य क्या है इस पंख इस पंख अभियान का जो मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया है? विपत्तिग्रस्त महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना एवं कौशल उन्नयन प्रशिक्षण कार्यक्रम से जोड़कर स्वयं के साथ साथ अपने परिवार के भरण में सहायता करना इस पंख अभियान का मुख्य उद्देश्य है, जो कि मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। क्वेश्चन नंबर 19 है, महिला हॉकी एशिया कप 2022 में भारतीय महिला हॉकी ने कौन सा पदक जीता है? देखो हाल ही में जो महिला हॉकी एशिया कप 2022 हुआ है उसमें भारतीय महिलाओं ने यहाँ पे कांस्य पदक जीता है। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। और स्वर्ण पदक किसने जीता है, यानी चैंपियन कौन रहा है? जापान। जापान ने महिला हॉकी महिला हॉकी एशिया कप 2022 का फाइनल खिताब जीता है और स्वर्ण पदक जीता है। जबकि भारत ने कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। तो 2022 महिला हॉकी एशिया कप टूर्नामेंट में भारत ने चीन को 2-0 से हराकर कांस्य पदक जीता है। और जापान ने महिला हॉकी एशिया कप टूर्नामेंट में फाइनल में दक्षिण कोरिया को 4-2 से हराकर क्या कर दिया है?
स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो देखो, स्वर्ण पदक जीता है जापान ने, रजत पदक जीता है दक्षिण कोरिया ने और कांस्य पदक जीता है दोस्तों भारत ने। ये तीनों आपको नोट करने हैं। और मैं किस टूर्नामेंट की बात कर रहा हूँ? महिला हॉकी एशिया कप टूर्नामेंट 2022 की मैं बात कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। विश्व कुष्ठ दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो दोस्तों 30 जनवरी 2022 को मनाया गया है विश्व कुष्ठ दिवस 2022 के रूप में। और इसकी थीम क्या है 2022 की थीम? तो united for dignity, united for dignity ये विश्व विश्व कुष्ठ दिवस 2022 की थीम है। क्वेश्चन नंबर 21 है, महिला हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? या एक क्वेश्चन इस प्रकार से बन सकता है कि महिला हॉकी एशिया कप 2022 में स्वर्ण पदक किसने जीता है, किस देश ने जीता है, किस टीम ने जीता है? तो जापान। ए ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे सही आंसर। देखो, जापान ने जीता है स्वर्ण पदक, दक्षिण कोरिया ने जीता है रजत पदक और भारत ने जीता है कांस्य पदक और चीन ने यहाँ पे कुछ नहीं जीता है क्योंकि चाइना को भारत ने यहाँ पे शिकस्त दी है, भारत ने चाइना को हरा दिया है। तो महिला हॉकी एशिया कप 2022 में जो पदक है यहाँ पे भी मैंने लिखे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो जापान ने स्वर्ण पदक जीता है, दक्षिण कोरिया ने रजत पदक जीता है, भारत ने कांस्य पदक जीता है। संस्करण कौन सा था ये? दसवां संस्करण था। और महिला हॉकी एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो मस्कट ओमान में इसका आयोजन किया गया था। कई बार आयोजन स्थल भी पूछ लेता है। क्वेश्चन नंबर 22 है, किस राज्य के सत्यमंगल, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को बाघों की आबादी दुगना करने के लिए 2022 का प्रतिष्ठित टी एक्स टी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ए ऑप्शन सही हो जाएगा, तमिलनाडु के टाइगर रिजर्व को टी एक्स टी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और क्यों? क्योंकि बाघों की आबादी को दुगना करने के लिए। ए ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर। यहाँ पे आप देख सकते हो भारत के Sathyamangalam tiger reserve, Sathyamangalam tiger reserve यानी एस टी आर ने वर्ष 2010 के बाद टाइगरों की संख्या को दोगुना कर दिया है। इसके लिए उसे प्रतिष्ठित टी एक्स टी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। टी एक्स टी मतलब इसका मतलब यहाँ पे टाइगर्स टाइम्स टू। और टी एक्स टी के तहत 2022 तक जंगली बाघों की आबादी दुगुना करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो इसलिए भारत के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को टी एक्स टी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों इस वीक यानी आप कह सकते हैं इकतीस जनवरी 2022 से लेकर 6 फरवरी 2022 तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आई। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और ये सीरीज आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में दोस्तों अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।